जरा सोचिए कि कोई आदमी खाना खाए बगैर कितने दिन रह सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन दिन रह सकता है, लेकिन हम आपको आज एक ऐसे आदमी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने सत्रह वर्षों से खाना छुआ तक नहीं है। आखिर ये आदमी खाना क्यों नहीं खाता है, सब कुछ आपको आगे के वीडियो में बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। अगर आपसे सवाल किया जाए कि आप कुछ भी खाए बिना कितने दिन तक रह सकते हैं, तो शायद इसका जवाब एक या दो दिन से ज़्यादा के लिए कोई नहीं दे सकता। लेकिन एक ऐसा आदमी है जिसने पिछले सत्रह सालों से कुछ भी नहीं खाया है। अब इस आदमी पर क्या यकीन किया जा सकता है? यह सुनने के बाद हर किसी के मन में एक सवाल जरूर आएगा कि अगर इस आदमी ने इतने लंबे समय से कुछ नहीं खाया है तो यह जिंदा कैसे है। दरअसल यह पूरा मामला ईरान से सामने आया है। विदेशी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के अंठावन साल के गुलाम रजा का दावा है कि उन्होंने दो हज़ार छह में खाना बंद कर दिया था और तब से वह जिंदा रहने के लिए सिर्फ पानी और सोडा ड्रिंक्स पर निर्भर है। गुलाम रजा का कहना है कि खाने को देखते ही मेरा जी मचलने लगता है और पिछले सत्रह सालों से मैं पानी, पेप्सी और कोका कोला जैसे सॉफ्ट ड्रिंक्स पर जिंदा हूँ। खबरों के मुताबिक दो हज़ार छह में एक रात गुलाम रजा को अपने मुंह में अजीब सी सनसनी महसूस हुई। उन्होंने कई डॉक्टरों को दिखाया, लेकिन उनके मुंह का स्वाद नहीं बदला। तब उन्होंने फैसला किया कि अब मैं कभी खाना नहीं खाऊंगा। तब से वह इसी तरह जी रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनका परिवार उनके सामने भोजन नहीं करता है क्योंकि खाना को देखकर उनका मन ललचता है, लेकिन जिंदा रहने के लिए उसे कार्बोनेटेड पेय से ऊर्जा मिलती है और वह हर रोज सोडा की तीन बड़ी बोतल पीते हैं और उसके बाद उन्हें भूख नहीं लगती है। गुलाम रजा ने कहा कि दो हज़ार छह में एक रात मुझे अजीब सा एहसास हुआ। मुझे लगा जैसे मेरे मुंह के अंदर कुछ बाल है और मुझे लगा कि इन बालों का एक हिस्सा मेरे पेट के अंदर भी है। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा दम घुट रहा हो। मुझे नहीं पता कि क्या करना है। मैं हकीकत में हालात का जिक्र नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि सभी ने मुझे अलग-अलग डॉक्टरों के पास जाने के लिए कहा। मैंने कई डॉक्टरों से जांच भी कराई, लेकिन उनमें से कोई भी मेरी बीमारी का हल नहीं कर सका। रजा के मुताबिक मैंने एक मनोचिकित्सक को भी दिखाया, लेकिन वह भी मेरी ज़्यादा मदद नहीं कर सके। इसलिए मैंने खाना बिल्कुल बंद कर दिया और सोडा व पानी पर ही जीने का फैसला किया। ईरानी आदमी का दावा है कि जब से उसने सॉफ्ट ड्रिंक पीना शुरू किया है तब से उसका बत्तीस किलो वजन कम हो गया है, जबकि पिछले सत्रह सालों से उसकी सेहत पर कोई बुरा असर नहीं पड़ा है। इस आदमी को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, आपकी क्या राय है, Comment Box में अपनी राय दें।